हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे ORSL ड्रिंक के बारे में, जिसमें हम इसके यूजेज की बात तो करेंगे, साथ ही साथ जानेंगे कि यह बीपी लो पेशेंट में कैसे उपयोगी है और इसके नुकसान क्या-क्या होते हैं आदि सभी के बारे में इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तो आइए चलते हैं सीधे टॉपिक पर। सबसे पहले ORSL plus drink के कंटेंट की बात करेंगे। इसमें chloride 147 mg, potassium 79 mg, sodium 117 mg तथा विटामिन सी 20 mg के स्ट्रेंथ में पाया जाता है। ORSL plus drink Johnson Johnson company के द्वारा निर्मित किया जाता है। ORSL plus drink के उपयोग ओआरएस की मदद से दस्त के दौरान शरीर में इलेक्ट्रोलाइट की कमी को पूरा किया जाता है तथा दस्त के साथ साथ उल्टी और अधिक पसीना आने की स्थिति में भी शरीर में इलेक्ट्रोलाइट की मात्रा को संतुलित बनाए रखने के लिए भी ORSL plus drink का उपयोग किया जा सकता है। यदि किसी का बीपी लो है या किसी को चक्कर आ रहे हैं और कमजोरी है तो उस पेशेंट को भी ORSL plus drink दिया जा सकता है। ORSL plus drink पीने का तरीका, इसे पीने के सही तरीके की बात करें तो इसको एक बार में ओपन कर पूरा पिया जाता है और दिन में दो से तीन ORSL plus drink को पिया जा सकता है। अब अगर ORSL plus drink के टाइप की बात करें तो ORSL plus drink orange और एप्पल दो फ्लेवर में आते हैं तथा दोनों का कार्य सेम होता है, बस दोनों के टेस्ट का अंतर होता है। अब अगर इसके बाद ORSL plus drink को कब लेना चाहिए की बात करें तो ORSL plus drink को उल्टी, दस्त, चक्कर, लो बीपी, कमजोरी, पानी की कमी तथा रिहाइड्रेशन की समस्या से बचने के लिए लिया जा सकता है। ORSL plus drink के साइड इफ़ेक्ट, अब अगर हम लास्ट में ORSL plus drink के साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके साइड इफ़ेक्ट के रूप में हमें शरीर में पेट में भारीपन, पेट का अपसेट हो जाना, नोजिया, भूख का कम हो जाना आदि लक्षण दिखाई देते हैं। तो इसी के साथ वीडियो करते हैं यहीं पर समाप्त। धन्यवाद।